उत्तर प्रदेश में दो बड़े रेल हाथसों के बाद रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष अशोक कुमार मित्तल ने अपना स्त्याक पत्र दे दिया है मित्तल ने रेल मंत्री सुरेश प्रभू को अपना स्तीफा सोपा है वहीं रेल मंत्री सुरेश प्रभू ने रेल हाथसे को नेतिक जिम्मदारी लेते हुए स्तेफी के पेशकश की उत्तर रेलवे में पिछले 5 दिनों में दो बड़ी रेल गुटनाएं सामने आ चुकी है मुजफर रंगर में कलेंग उत्कल ट्रेन हाथसे में कई लोगों की जान चली गई थी वहीं कल देर रात आजमगर से दिल्ली जा रही कैफियत एक्स्प्रिस ट्रेन और रही जिले में दिल्ली हावडा रेल मार्क पर एक डंपर से जाटक रही ट्रेन के 10 डिबे पट्री से उतर जाने की वज़ा से 50 से ज़्यादा लोग घायल हो गए तो वही 26 की गंबीर हालत बताई जा रही है